प्रिय बच्चों, आज हम कवित्री ललद्यद द्वारा रचित वाकों का अध्ययन करेंगे। तो वाकों का अध्ययन करवाने से पहले मैं आपको जो है कवित्री जी के जीवन से परिचित करवाना चाहती हूँ। कवित्री कश्मीर की लोकप्रिय कवित्री है। उनके जीवन के बारे में प्रमाणिक जानकारी नहीं मिलती। उनका जन्म 1320 के आसपास श्रीनगर के पास स्थित गांव में हुआ। उनके काव्य अन्य संत कवियों की भांति भक्तिपूर्ण है। उन्होंने जाति पाति, मत और संप्रदाय के भेदों से ऊपर उठकर ईश्वर की भक्ति करने की प्रेरणा दी है। उन्होंने धार्मिक आडंबरों का विरोध किया और मानव प्रेम को सर्वोच्च माना। कवित्री अपने वाकों के लिए प्रसिद्ध है। वाक उनकी लोकप्रिय शैली है। उन्होंने चौदहवीं सदी में जितनी हिंदी भाषा में कविता लिखी वह आश्चर्यजनक है। तो आइए हम कवित्री द्वारा रचित वाक्यों का अध्ययन करते हैं। पहला वाक, रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव। कवित्री कहती है कि मेरा जीवन कच्चे धागे की रस्सी के समान है, खींच रही मैं नाव, जिससे कि मैं अपने जीवन रूपी प्रभु भक्ति रूपी नाव को खींच रही हूँ। जाने कब सुन मेरी पुकार, न जाने कब ईश्वर मेरी पुकार को सुनेंगे और मुझे इस संसार रूपी सागर से पार कराएंगे। भव सागर का अर्थ है इस संसार रूपी सागर से पार कराना। पानी टपके कच्चे सकोरे, कवित्री कह रही है कच्चा सकोरा होता है कि कच्चे धागे से बनी हुई रस्सी। कवित्री कह रही है कच्चे धागे से बनी हुई रस्सी से हर रोज पानी की एक एक बूंद टपकती जा रही है, अर्थात समय बीतता जा रहा है, आयु बीतती जा रही है और मृत्यु निकट आ चुकी है। व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे मेरे जो है प्रभु भक्ति के सारे प्रयास व्यर्थ हो रहे हैं। जी में उठती रह रह हूँ, हुक होता है वेदना। कवित्री कह रही है कि मेरे हृदय में एक बार बार एक ही आवाज़ उठ रही है कि घर जाने की चाह घेरे, मैं ईश्वर के घर में जाना चाहती हूँ। फिर दोबारा से मैं दोहरा रही हूँ, कवित्री कह रही है कि मेरा जीवन कच्चे धागे की रस्सी के समान नश्वर है, जिसके सहारे मैं प्रभु भक्ति की नाव को खींच रही हूँ। ना जाने कब ईश्वर मेरी पुकार सुनेंगे और मुझे इस संसार रूपी सागर से पार कराएंगे। ठीक है, कवित्री कह रही है पानी टपके कच्चे सकोरे, ये कच्चे रस्से रस्से से, कच्चे धागे की बनी हुई रस्सी से पानी हर रोज टपक रहा है। ठीक है, अर्थात समय बीतता जा रहा है, आयु बीतती जा रही है, मृत्यु का समय निकट आता जा रहा है और प्रभु भक्ति के सारे प्रयास मेरे व्यर्थ होते जा रहे हैं। जी में उठती रह रहे हुक, हुक मतलब वेदना, बार बार दिल में एक ही आवाज़ उठ रही है कि मैं ईश्वर के घर में जाना चाहती हूँ।
ठीक है, अब नेक्स्ट जो है अगला पैराग्राफ जो है, वाक जो है, खा खा कर कुछ पाएगा नहीं। कवित्री कह रही है तो दिन भर तू खाता जाएगा तो जीवन में तुझे कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। ना खाकर बनेगा अहंकारी, है ना। तो यदि नहीं खाएगा, है ना, भोग के विरुद्ध त्याग और तपस्या ही करता रहेगा तो क्या बन जाएगा? अहंकारी बन जाएगा, घमंडी बन जाएगा और ये समझेगा कि मेरे समान कोई भी नहीं है। समखा, कवित्री कह रही है कि समानता के भाव से का तभी होगा संभावी, तभी समानता का भाव रखने वाला बनेगा। खुलेगी सांकल बंद द्वार की, तभी प्रभु भक्ति की, प्रभु के दरवाजे की कुंडी खुलेगी, अर्थात तुझे प्रभु की प्राप्ति होगी। फिर मैं दोहरा रही हूँ, खा खा कर कुछ पाएगा नहीं। कवित्री कह रही है तो जीवन भर खाता ही रहेगा, भोग चीजों का, संसार चीजों का भोग करता ही रहेगा, भौतिक पदार्थों का भोग करता ही रहेगा, तुझे जीवन में कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। ये तो नहीं खाएगा, है ना, ये तो नहीं खाएगा, अर्थात भोग के विरुद्ध जाकर सिर्फ त्याग और तपस्या ही करता रहेगा तो घमंडी बन जाएगा। समखा, समानता के भाव से खा, भोग भी कर, त्याग भी कर, तभी तू समभावी बनेगा, तभी तू समानता का भाव रखने वाला बनेगा, तभी खुलेगी सांकल बंद द्वार की, तभी बंद दरवाजे की कुंडी खुलेगी, अर्थात प्रभु क्या, प्रभु के बंद द्वार की जो है कुंडी खुलेगी, अर्थात जो है तेरा प्रभु से मिलन होगा, तभी तू प्रभु के दर्शन को कर पाएगा। ठीक है, धन्यवाद। आशा है कि आप दोनों जो है वाक्यों का अध्ययन करेंगे और कोई भी पंक्ति जो आपको समझ में नहीं आती है उसे मेरे जो ग्रुप आपका है नाइन्थ क्लास में, उसमें आप ज़रूर पूछने का प्रयास करिए और ग्रुप में ही मैं आपको प्रश्न प्रश्न जो है करने को दूंगी, अभ्यास प्रश्न, उसे आप अवश्य करेंगे, नहीं आएगा तो उसे पूछने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।